नमस्कार, आपका स्वागत है India Public Khabar में और मैं हूं अर्जिता। Lakhimpur Kheri हिंसा का मामला ठंडा पड़ता नजर नहीं आ रहा है। इस मामले को लेकर सियासत लगातार जारी है। विपक्षी दलों के नेताओं का मृतक किसानों के परिजनों से मिलने का दौर जारी है। सभी सांत्वना देने के लिए उनके घर जा रहे हैं। वहीं लखीमपुर मामले को स्वतः संज्ञान लेते हुए Supreme Court ने कल तक यूपी सरकार से स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। साथ ही कितने आरोपी गिरफ्तार हुए इसकी भी सूचना देने का निर्देश दिया है। गुरुवार को बहराइच निकलने से पहले लखनऊ में Priyanka Gandhi ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि अभी तक पीड़ित परिवार को न्याय नहीं मिला। न्याय कैसे मिलेगा अगर Ajay Mishra गृह राज्य मंत्री रहेंगे? ये सब उनके अंडर में आता है। जब तक वो बर्खास्त नहीं होंगे तब तक निष्पक्ष जांच कौन करेगा? तीनों पीड़ित परिवारों ने एक ही बात कही कि मुआवजे से मतलब नहीं है, हमें न्याय चाहिए। बता दें कि बहराइच के दो किसानों की मौत Lakhimpur Kheri में हुई थी।
इस देश में लोगों को न्याय का अधिकार है और अभी तक न्याय नहीं मिला है, क्योंकि अभी तक जो मंत्री हमारे जो हमारे जो गृह राज्य मंत्री हैं, उनके बेटे को आ, सारे वीडियोस में सबने पहचाना है और जो वहाँ पे मौजूद थे चश्मदीद गवाह, वो सारे कह रहे हैं कि उनके बेटे इन्वॉल्व थे इस मामले में। तो मैं जानना चाहती हूँ कि न्याय कैसे मिलेगा अगर वो मंत्री रहेंगे? उनके अंडर आता है ना ये सब। तो तो जब तक वो रहेंगे, जब तक वो बर्खास्त नहीं होंगे, तो कौन कौन एक निष्पक्ष जांच करेगा? क्या पुलिस सिर्फ नेताओं को रोकने के लिए है कि अपराधियों को रोकने के लिए? और मुझे बगैर एफ I R गिरफ्तार किया, कोई कागज़ नहीं दिखाया, कल तक भी कोई कागज़ नहीं दिखाया, कोई मैजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं किया, जितने भी यहाँ नियम है सारों का उल्लंघन किया मुझे गिरफ्तार करने के लिए, और इनके लिए बस एफ I R काफ़ी। और इन्होंने अपनी गाड़ी के नीचे छः लोगों को कुचला है। ये एक लोकतंत्र है, यहाँ न्याय आपका अधिकार है और इसके लिए मैं लड़ूंगी जब तक ये मंत्री बर्खास्त नहीं होगा, जब तक ये लड़का गिरफ्तार नहीं होगा, तब तक मैं बिल्कुल अडिग रहूंगी, क्योंकि मैंने उन परिवारों से वचन दिया।
वहीं सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव भी हिंसा में मारे गए किसानों के परिजनों से मिलने के लिए लखीमपुर रवाना हो गए हैं। इससे पहले अखिलेश यादव ने कहा कि जो नामजद हैं, जिन्होंने ऐसी घटना की है, वो जेल जाएं। Supreme Court ने स्वतः संज्ञान लिया है। हमें उम्मीद है कि इन परिवारों को न्याय मिलेगा। आपको बता दें कि इससे पहले अखिलेश ने चार अक्टूबर को जाने का प्रयास किया था, लेकिन उन्हें लखनऊ में हिरासत में ले लिया गया था।
देखिए, राजनीति कौन कर रहा है? भारतीय जनता पार्टी कर रही है। राजनीति में होशियार कौन है? भारतीय जनता पार्टी है। हम भारतीय जनता पार्टी से जानना चाहते हैं, कानपुर के व्यापारी को पीट पीट करके पुलिस ने मार दिया, क्या पुलिस जो फरार है वो पकड़ी गई? क्या पुलिस नहीं, पुलिस को नहीं फरार किया हुआ है?
I P S पे आरोप था, वो I P S फरार है कि नहीं फरार है? जो नामजद हैं, जो लखीमपुर की घटना में नामजद हैं, वीडियोस आ गए, वीडियो क्लिप्स आ गई हैं, बयान हैं, लोगों ने देखा है, जो घटना पे मौजूद थे उन्होंने बताया है कि गृह राज्य मंत्री के बेटे थे। उससे पहले के भी वीडियो आए हैं कि किस तरीके से गाड़ी से इशारा किया जा रहा है, किस बात का इशारा किया जा रहा है, वो वीडियो भी बाहर आए हैं जिसमें भाषण दिया गया है और कहा गया कि आप जानते नहीं हो कि हम कौन हैं। जो धमकी दे रहा हो, क्या उम्मीद करोगे उसके रहते हुए गृह राज्य मंत्री के आपको न्याय मिल जाएगा? जो नामजद हैं, जिन लोगों ने ऐसी घटना की है वो जेल जाएं, जो धाराएं उनके ऊपर हैं सरकार तुरंत उनके ऊपर कार्रवाई करे।
दूसरी तरफ यूपी प्रदेश सरकार ने Lakhimpur Kheri मामले में न्यायिक आयोग का गठन कर दिया है, जिसमें हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज प्रदीप कुमार श्रीवास्तव मामले की जांच करेंगे, जिसके लिए शासन ने दो महीने में रिपोर्ट मांगी है। आयोग का मुख्यालय Lakhimpur Kheri में होगा। तो आइए आपको बताते हैं कि कैसे होती है न्यायिक जांच और ये पुलिस और सी बी आई की जांच से कैसे अलग होती है और इसमें कौन-कौन लोग शामिल होते हैं। बता दें कि जब भी देश में कहीं भी कोई गंभीर घटना या सांप्रदायिक दंगे होते हैं या फिर कोई मंत्री या आला अफसर रंगे हाथों भ्रष्टाचार के मामले में पकड़े जाते हैं, तब कई बार ऐसे मामलों में पीड़ित जनता, वकील या विपक्षी या कभी-कभी आरोपी भी मामले की न्यायिक जांच की मांग करते हैं। न्यायिक जांच को निष्पक्ष और सटीक माना जाता है और लोग न्यायिक जांच पर भरोसा करते हैं। भारतीय कानून के मुताबिक न्यायिक जांच का काम किसी जज से ही कराया जाता है, जैसे जिला न्यायाधीश, जिला अदालत, उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय का कोई वर्तमान या अवकाश प्राप्त जज ये जांच कर सकता है। जब भी किसी घटना के बाद न्यायिक जांच की मांग की जाती है तो संबंधित अदालत मामले की जांच वर्तमान न्यायाधीश या फिर किसी अवकाश प्राप्त न्यायाधीश को सौंप देती है। इसमें जांच करने वाले जजों की संख्या एक की बजाय दो भी हो सकती है। संबंधित अदालत जांच के लिए समय सीमा और निगरानी भी तय कर सकती है। न्यायिक जांच करने वाले वर्तमान न्यायाधीश या अवकाश प्राप्त न्यायाधीश को उनकी सुविधा के अनुसार सहायक और अन्य सुविधाएं भी उपलब्ध कराई जाती हैं। न्यायिक जांच करने वाले जज मौका वारदात का मुआयना, गवाहों के बयान और सबूतों की छानबीन स्वयं करते हैं। तय सीमा में जांच पूरी कर वो रिपोर्ट बनाते हैं और संबंधित अदालत को सौंप देते हैं। यदि जांच की अनुशंसा सरकार ने की है तो जांच पूरी होने पर वो सरकार को अपनी रिपोर्ट सुपुर्द करते हैं। वहीं ऐसा भी देखने में मिलता है कि संसद या विधानसभा में उठाए गए किसी बड़े संगीन मुद्दे को शांत करने की खातिर सरकारें खुद ही न्यायिक जांच की सिफारिश कर देती हैं। फिर विपक्षी दल उस मुद्दे पर जब भी सरकार से सवाल करता है तो सरकार कहती है कि अब मामले की न्यायिक जांच हो रही है, तो उस पर ज्यादा कुछ कहना या बहस करना उचित नहीं होगा।
किसी भी मामले में पुलिस और सी बी आई प्राथमिकी दर्ज करने के बाद एक जांच अधिकारी यानी आई ओ की नियुक्ति करते हैं, जो केवल पुलिस या सी बी आई का वर्तमान अधिकारी होता है। फिर वो आई ओ पुलिस के तौर तरीके अपनाकर जांच को अपने हिसाब से पूरा कर चार्जशीट बनाता है और उसे अदालत में दाखिल करता है। कई बार कोर्ट चार्जशीट पर सवाल उठा देती है। अक्सर पुलिस वालों पर जांच को प्रभावित करने के आरोप लगते हैं। ऐसा ही कुछ सी बी आई के साथ भी होता है। लोग आरोप लगाते हैं कि सरकार सी बी आई को अपने हिसाब से इस्तेमाल करती है, लेकिन न्यायिक जांच के बारे में ऐसा नहीं कहा जाता। कोई भी न्यायिक जांच संबंधित कोर्ट अपनी निगरानी में करा सकती है। माना जाता है कि ऐसी जांच को पुलिस या सी बी आई प्रभावित नहीं कर सकती। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।